हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि Effective Short Notes कैसे बनाए जाए। जब भी कभी कंपटीशन exam की प्रिपरेशन करनी होती है तो Short Notes बहुत यूजफुल की होते हैं। जब कभी आप किसी कंपटीशन exam की प्रिपरेशन करते हैं तो डेली क्लासेस की वजह से इतने ज़्यादा नोट्स बन जाते हैं कि एक साथ तो उनको रिवाइज करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो Effective Notes कैसे बनाने हैं उसके लिए मैं आज आपको सिंपल सिंपल ट्रिक्स बताने वाला हूं। सबसे पहले कुछ बातों के ऊपर गौर करिएगा। एक तो आप अपनी हैबिट में डालिए कि जब भी कोई टॉपिक होता है तो उस टॉपिक की डेट जरूर डालें। जब कभी भी कोई क्लास होती है तो हर क्लास के स्टार्ट होने की डेट आपके पास में होनी चाहिए। आज जो भी क्लास हुई है उसकी डेट डालिए। हो सकता है आज की क्लास में एक पेज, दो पेज, तीन पेज ही हो पाए हों। जब कभी भी एक टॉपिक कंप्लीट होता है तो आफ्टर टॉपिक आपको क्या करना है, आपको तीन से चार पेजेस फ्री छोड़ने हैं। और इससे भी एक जरूरी बात आपको ये करनी चाहिए कि हर एक सब्जेक्ट के हर एक यूनिट के लिए अलग नोटबुक होनी चाहिए। आप कभी भी ऐसा ना करें कि एक ही नोटबुक के अंदर सारे के सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स बनाए जा रहे हैं। और आप जब कभी भी नोट्स बनाएं तो थोड़ा खुला-खुला लिखें। इससे अगर फ्यूचर में कोई चीज़ ऐड करनी होगी तो आपके लिए ये चीज़ बहुत फायदेमंद होगी। तो डेट डालनी है क्लास के लिए, उसके बाद में थोड़ा सा स्पेस दे करके अपने नोट्स बनाने हैं। एक क्लास में हो सकता है एक टॉपिक कंप्लीट हो जाए और कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ। तो आपको क्या करना है, एक टॉपिक कंप्लीट होने के बाद तीन से चार पेजेस फ्री छोड़ने हैं। अब आपको देखिए कैसे Short Notes बनाने हैं, मैं बताता हूं। पहले आप क्या करेंगे, उस टॉपिक को अच्छे से रिवाइज करेंगे। जैसे सपोज करिए कि मैं आज का एग्जाम्पल लेकर के आपको बता देता हूं। आज 23 नवंबर है और 23 नवंबर को आपकी एक क्लास हुई है और आज की जो क्लास थी उस क्लास में टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब आप क्या करें, इसके बाद में तीन से चार पेजेस खाली छोड़ दीजिए। आपने तीन से चार पेजेस खाली छोड़ दिए। इस क्लास को अच्छे से रिवाइज करिए आज, लेकिन आज आपको Short Notes नहीं बनाने हैं, क्योंकि अगर आज ही आप Short Notes बनाने बैठेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या शॉर्ट लिखना है।
आप क्या करें, अगले दिन अगली क्लास को रिवाइज करिए अच्छे से और पिछली क्लास को भी रिवाइज करिए। उसके अगले दिन आपको पीछे की दोनों क्लासेस को रिवाइज करना है। हमेशा याद रखिएगा कि Short Notes आपको क्लास के अगले तीन दिन बाद बनाने होते हैं। अगर आप उसी दिन Short Notes बनाएंगे वो इफेक्टिव नहीं बनेंगे। आपको आज की क्लास रिवाइज करनी है, आज की क्लास को आपको कल फिर रिवाइज करना है, परसों फिर रिवाइज करना है और परसों वाले दिन आपको Short Notes बनाने हैं। अब Short Notes के अंदर क्या लिखेंगे? आप जब एक क्लास को दो से तीन बार रिवाइज कर चुके होंगे तो आपको काफी सारी चीजें तो याद हो जाएंगी जो आपको लिखने की जरूरत नहीं है। आपको Short Notes के नाम पे एक तो हेडिंग, टॉपिक की जो हेडिंग होगी वो हेडिंग डालनी है। हेडिंग के बाद में सिर्फ और सिर्फ कीवर्ड्स लिखने हैं, कीवर्ड्स, ओनली कीवर्ड्स। एक भी सेंटेंस पूरा नहीं लिखना है। कोई सेंटेंस भी अगर दिया हुआ है तो उसके अंदर से सिर्फ कीवर्ड ही लिखना है। कोई डेफिनेशन अगर दे रखी है तो उस डेफिनेशन को पूरा नहीं लिखना है, डेफिनेशन का कीवर्ड ही लिखना है। अगर कोई ग्राफ है तो उस ग्राफ को छोटा सा बना लेना है, जैसे इतना सा ग्राफ बना लिया और इसमें कुछ बस ऐसे इतना छोटा ग्राफ बना लिया। अगर कोई डायग्राम भी है तो वो डायग्राम भी आपको क्या करना है, बस छोटा सा डायग्राम में आपको बना लेना है, पूरा नहीं बनाना। तो आप क्या करेंगे, एक टॉपिक कंप्लीट होने के बाद जब आप उसे तीन बार चार बार रिवाइज कर चुके होंगे उसके बाद आप Short Notes बनाएंगे। इससे आपका एक बार और रिवीजन होगा, इसके साथ साथ आपको यह भी पता चलेगा कि आपको कितनी चीजें उसमें से याद है और कितनी चीजें आपको अभी भी लिखनी पड़ेगी, क्योंकि आप यहां पे वही चीज लिख रहे हो जो आपको आसानी से याद नहीं होगी। आप यहां पर प्रोटीन्स के नाम लिख सकते हैं, कोई इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स है तो प्रोटीन का नाम लिख लिया आपने, यहां पे कोई इनहिबिटर का नाम लिख लिया, एंजाइम का नाम लिख लिया, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू लिख ली। अब ये मत लिखिएगा कि ये न्यूमेरिकल वैल्यू कैसे आई, किसकी है ये न्यूमेरिकल वैल्यू, बस न्यूमेरिकल वैल्यू लिखनी है। जैसे किसी रिएक्शन के अंदर अगर फ्री एनर्जी चेंज हो रहा है तो सिर्फ फ्री एनर्जी चेंज लिखिए, रिएक्शन मत लिखिए, ताकि जब आप Short Notes रिवाइज करेंगे तो वो वैल्यू से आपको पूरी रिएक्शन याद आ जाएगी। अगर रिएक्शन ही पूरी लिख ली तो उसका कोई फायदा नहीं होगा।
आप क्या कर रहे हैं यहां पर, एक टॉपिक के कंप्लीट होने के तीन दिन बाद, चार दिन बाद Short Notes बना रहे हैं। आपने तीन से चार पेजेस खाली छोड़े हैं। जाहिर सी बात है ये सारे पेजेस शॉर्ट नोट्स से नहीं भरने हैं, वरना तो वो लॉन्ग नोट्स हो जाएंगे। अब क्या करेंगे आप, जब भी आप उस टॉपिक से related previous year question solve करेंगे तो कौन सा क्वेश्चन किस ईयर में आया हुआ है, उस क्वेश्चन का हिंट लिखना है Short Notes वाले पेजेस के अंदर ही। जैसे सपोज करिए कि किसी प्रोटीन का नाम पूछा हुआ है किसी क्वेश्चन के अंदर, तो आप उस प्रोटीन का नाम और क्वेश्चन कौन से exam में आया, लेट से कि कोई क्वेश्चन है वो दिसंबर 2016 में आया हुआ था, तो दिसंबर 2016 लिख लिया, प्रोटीन का नाम लिख लिया और दिसंबर 2016 लिख लिया। अब आपको आपके नोट्स में पता है कि ये आपने क्यों लिखा है, और किसी को तो आपने पढ़ाने नहीं है, खुद के Short Notes खुद को ही तो पढ़ने हैं। तो आप उस पर्टिकुलर Short Notes में ही जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उस टॉपिक से रिलेटेड उनको हिंट की फॉर्म में लिखेंगे और उसके आगे उसका ईयर भी लिख देंगे कि ये कौन से exam के किस ईयर के अंदर आया है। इससे आपको एक आइडिया ये भी रहेगा कि इस टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चंस अभी तक पूछे जा चुके हैं। अभी एक और सबसे अच्छी बात बाकी है, जब कभी भी आप इस तरीके के Short Notes बनाते हुए चलेंगे तो आपको एक फायदा होगा। जो यूनिट्स रिलेटेड टाइप की यूनिट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल बायोकेमिस्ट्री के अंदर एंजाइम्स के नाम या किसी प्रोटीन का नाम, आपको molecular biology, cell biology, plant physiology, animal physiology या डेवलपमेंटल biology में दोबारा मिल सकता है। ऐसा कई प्रोटीन हो सकता है जो प्लांट फिजियोलॉजी में भी हो, बायोकेमिस्ट्री में भी हो। तो ऐसे में आपको नोट्स को अपने लिंक करना सीखना है। फॉर एग्जाम्पल हम एक सिंपल सा केस कंसीडर करते हैं। सपोज करिए कि हमारे पास में प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर जब हम फोटोसिंथेसिस रिएक्शन पढ़ रहे हैं तो फोटोसिंथेसिस रिएक्शन के अंदर कहीं पर आया ट्रांसकीटोलेज, ट्रांसकीटोलेज। अब जब आप बायोकेमिस्ट्री के अंदर रेस्पिरेशन पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं वहां पर भी ट्रांसकीटोलेज आएगा। तो आप इसे कनेक्ट करिए कि ये ट्रांसकीटोलेज प्लांट फिजियो वाले नोट्स में तो आप लिखेंगे कि ये ट्रांसकीटोलेज बायोकेम के अंदर कहां पर दिया हुआ है, और बायोकेमिस्ट्री वाले Short Notes के अंदर आप ट्रांसकीटोलेज के लिए लिखेंगे कि ये प्लांट फिजियोलॉजी में कहां पर दिया हुआ है।
ऐसे ही अगर कोई भी तरीके का हार्मोन है या कोई भी तरीके का प्रोटीन है जिसका नाम दो यूनिट्स में आ रहा है, तो आप दोनों यूनिट्स में उसको कनेक्ट कर सकते हैं। इससे आप लिंक कर पाएंगे अपने नोट्स को। फिर भी सबसे जरूरी चीज होती है रिवीजन करना। जितना ज्यादा रिवाइज करेंगे उतना ही आपको लर्न होंगी चीजें। तो रिवीजन तो की है जिससे आप चीजें लर्न कर सकते हैं, लेकिन जो ये जो Short Notes होते हैं वो आपको हेल्प करेंगे आपका टाइम मैनेज करने में। तो आपको अपने Short Notes इस तरीके से बनाने होते हैं। जब आप इतना काम कर चुके होते हैं तो आप देखेंगे कि एक इफेक्टिव रिजल्ट आया है। फिर आप कभी भी रिवाइज करें तो टॉपिक को छोड़ के पहले शॉर्ट नोट रिवाइज करें, क्या पता टॉपिक रिवाइज करने की जरूरत ना पड़े। और अगर आपको लगता है कि टॉपिक देखना है तो वहीं का वहीं दो पन्ना पीछे पलटा और आपको पता चल जाएगा कि ये टॉपिक में ये बात लिखी हुई है। तो ये एक इफेक्टिव तरीका हो सकता है। आपको ऐसा लग सकता है कि ये बोरिंग काम है, मेहनत वाला काम है, Short Notes की कहां जरूरत है, लॉन्ग नोट्स पड़े हुए तो हैं, अपनी ही तो नोटबुक है, कभी भी उठा के देख लीजिए। लेकिन कभी-कभी परिस्थितियां ऐसी आ जाती हैं जब आपको कम समय में रिवीजन करना पड़ सकता है या आपको कम समय में कोई पॉइंट ढूंढना पड़ सकता है, तो आपको Short Notes ज्यादा हेल्प करेंगे। मैंने फिर कह रहा हूं मैं एक बात कि हो सकता है स्टार्टिंग में आपको ये बोरिंग लगे, मेहनत वाला काम लगे, लेकिन एक बार मेरी बात मान करके 10 दिन 15 दिन ये चीज कंटिन्यू करके देखिए, फिर आपको इसकी हैबिट हो जाएगी, तब आपको ये ना तो बोरिंग लगेगा और आप इसको आराम से कर भी पाएंगे। तो Short Notes बनाने के लिए ये ट्रिक सबसे कारगर ट्रिक होती है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं कि मैं पर्टिकुलर किसी टॉपिक को लेकर के वीडियो बनाऊं जिसमें मैं आपको कुछ सजेस्ट कर सकूं, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट टाइम मैं उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं ताकि आपको कुछ मुझसे हेल्प मिल सके। चलिए मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट टॉपिक्स के साथ में। Thank you so much.